Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप में से बहुत सारे छात्र चाहते थे कि मैं दिल्ली पुलिस की फाइनल कट ऑफ के बारे में जल्दी से बता दूं और इसको लेकर मैंने एक सर्वे भी कराया था। लगभग उस वीडियो पे 8000 के आसपास व्यूज़ आए और उन 8000 छात्रों में से 5745 छात्रों ने उस गूगल फॉर्म को भरा था जिनका फिजिकल हुआ और उनके मार्क्स, रोल नंबर और नेम मेरे पास आ चुके थे। अब हालांकि फिजिकल तो इस लगभग इसके डबल ने किया है, लेकिन अभी जो स्कोर मेरे आ, पास आया है उसके आधार पर आज मैं इस कट ऑफ के बारे में बात करूंगा। देखो, वैसे अगर मैं कहूं 100% ये कट ऑफ वैलिड नहीं है जो मैं बताने जा रहा हूं, क्योंकि मेरे पास सिर्फ 5745 छात्रों का ही मार्क्स आए हैं। लेकिन एक रफ आइडिया आपको हो जाएगा, आप लोगों को प्लस टू या माइनस टू ही देखने को मिलेगा, या तो कट ऑफ दो नंबर जो मैं बताऊंगा उससे ऊपर रहेगी या उससे एक या दो नंबर नीचे रहेगी। दो नंबर, एक दो नंबर ऊपर तो जा सकती है, लेकिन एक या दो नंबर से नीचे जाने के मुझे कोई चांसेस नहीं लग रहे हैं आप लोगों का स्कोर देखते हुए। अब मैं इसके बारे में बात करूंगा। ये आपको कट ऑफ मालूम ही होगा, ये आप लोगों की फिजिकल से पहले की कट ऑफ है जब आप लोगों ने रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया था, जिसमें ईडब्ल्यूएस के इक्यावन थी, फीमेल्स की थर्टी थी, एससी की इक्यावन, उनतालीस, पचपन, उनतालीस, अट्ठावन, चौवालीस, इकसठ और अड़तालीस। ये आप लोगों की कट ऑफ इस बार की रही। अब उसके बारे में जिक्र करने से पहले मैं आपको बता दूं, दिल्ली पुलिस की दोबारा से भर्ती आने वाली है दोस्तों, जिसमें Delhi police head constable ministerial है, असिस्टेंट वायरलेस ऑपरेटर है, जो आप लोगों को अगले महीने देखने को मिलेगी सितंबर के लास्ट तक, और उसके बाद नवंबर में सुनने में आ रहा है ज्यादा, लेकिन जो मुझे जानकारी मिली थी उसके अनुसार जनवरी 2022 तक वो वैकेंसी आ जाएगी, जनवरी 2022 तक कांस्टेबल की, ठीक है। और इसी बीच ड्राइवर की वैकेंसी भी है। और आप लोगों के लिए मैंने दिल्ली पुलिस मैथ्स का एक कोर्स जो है लॉन्च करूंगा, जो एक तारीख से सितंबर से आप लोगों का स्टार्ट होगा। जो लोग तैयारी करना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। रीजनिंग का क्लास आप लोगों का स्टार्ट हो सकता है। आप प्ले स्टोर से all India students community app को download कर लीजिए और वहां से अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। साथ ही साथ आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना है। आप लोगों के लिए ये दिल मांगे मोर, ये दिल मांगे मोर नाम से एक बैच स्टार्ट होगा, जिसके अंदर मैं आप लोगों को मैथ्स की प्रैक्टिस कराऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। ये दिल मांगे मोर के नाम से हर रोज रात को नौ बजे हम मैथ्स के दस से पंद्रह क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से सोल्व किया करेंगे। आप लोगों की मैं प्रैक्टिस कराया करूंगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो। अब कट ऑफ की बात करते हैं, ये सबसे ज्यादा जरूरी है दोस्तों। पांच हजार सात सौ पैंतालीस छात्र के मार्क्स मेरे पास है, उनके नाम और नंबर है। इनमें से अगर मैं मान के चलूं सौ पचास छात्र ऐसे हो सकते हैं जो अपनी एंट्री गलत करते हैं या फिर उन्होंने फ्रॉड किया होगा, गलत जानकारी भी दी गई होगी। लेकिन जहां तक मैं पहुंचा हूं, अगर मैं बात करता हूं जनरल कैटेगरी की। आप लोग कितना सोच के चल रहे कट ऑफ कितना बढ़ सकता है, लेकिन जो मेरे पास मार्क्स आए हैं उसके आधार पर यह कट ऑफ मुझे कहीं ना कहीं 67 से 68 अराउंड नजर आ रहा है। अभी जो मेरे पास स्कोर आया है इतना मार्क्स बढ़ेगा, ठीक है। जो अभी मार्क्स है मैं 100% इसकी श्योरिटी नहीं देता हूं। आप कितना आ, इससे क्या रखते हैं, मतलब इससे कितना इत्तेफाक रखते हैं आप मुझे बताइएगा, आप लोगों को सही लगा कि नहीं लगा, क्योंकि मार्क्स मेरे पास है, आप लोगों ने जो भर के दिया वो मेरे पास है, उसके आधार पर जनरल कैटेगरी के जो मार्क्स मुझे मिले हैं उसके आधार पर यहां पर मुझे ये 68 अराउंड जाती हुई नजर आ रही है। और ये कट ऑफ मुझे फीमेल्स की कहीं ना कहीं अराउंड ऑफ 52 नजर आ रही है। 52 जनरल कैटेगरी की जो फीमेल है उनकी कट ऑफ बावन तक पहुंच सकती है। हो सकता है प्लस टू माइनस टू हो जाए, इधर भी प्लस टू माइनस टू हो सकता है, ठीक है। दूसरा, क्योंकि आप लोगों में से लगभग तेरह चौदह हजार बच्चों ने फिजिकल किया होगा, ठीक है, तेरह चौदह हजार के आसपास तो फिजिकल किए गए हैं। उस तेरह चौदह हजार में से लेने तो पांच हजार के आसपास ही है जिसमें मेल्स और फीमेल्स है। तो उन सारी चीजों को देखते हुए यहां पर जनरल कैटेगरी आपको अड़सठ दिखेगा, तो वहीं पर फीमेल्स कैटेगरी आप लोगों को बावन दिखेगा जनरल कैटेगरी का, ठीक है। ये जो स्कोर मेरे पास आया है उसके आधार पर। वहीं पर अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करता हूं दोस्तों, ईडब्ल्यूएस में बहुत ज्यादा चेंजेस आप लोगों को देखने को नहीं मिलेंगे एज पर मार्क्स, लेकिन बहुत सारे छात्र ऐसे भी हैं जिन्होंने 70 प्लस स्कोर किया है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से भी। तो उसके आधार पर अगर मैं बात करूं ईडब्ल्यूएस की, अगर मुझे कट ऑफ बतानी हो तो मैं कहूंगा ये 58 के आसपास कहीं ना कहीं नजर आएगा, 58, और ये कहीं ना कहीं 56 टू 58 आप मान के चलिए, 56 टू 58 इसी बीच कहीं ना कहीं ये वेरी करेगा, 56 से 58 के बीच में। किसकी? ईडब्ल्यूएस की, मेल्स की। 56 टू 58 मैं यहां पर लिख देता हूं जो कट ऑफ फाइनल है, ये मेल्स की, ये फीमेल्स की, ये कहीं ना कहीं मुझे नजर आ रही है 56 टू 58, इस बीच में कहीं भी रह सकती है, या तो 56 रहे या 58, इससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा। आप बोलोगे बिल्कुल एग्जैक्ट, देखो यार कमीशन मैं नहीं हूं, मेरे पास सबके मार्क्स नहीं आए, मैं इसीलिए वेट कर रहा था, लेकिन आप लोगों ने इतना प्रेशर बनाया सर अब तो बता दो जितने भी आए हैं उसके आधार पर। और एक और चीज, एससी वालों के लिए मेरे पास अलग से 200 छात्र का एक डाटा एक भाई ने प्रोवाइड किया था, 200 छात्रों का, उसके आधार पर मैं आप लोगों को एससी की बताने वाला हूं, ठीक है। लेकिन पहले मैं फीमेल्स की चर्चा कर लेता हूं। बिल्कुल अलग से एससी का 200 छात्रों का अलग से डाटा एक भाई ने प्रोवाइड किया और कुछ मार्क्स मेरे पास आए। वहीं पर अगर मैं फीमेल्स की बात करता हूं दोस्तों, ये कहीं ना कहीं आप लोगों को नजर आएगा 33 से 35 के बीच में, इसी के बीच में आप लोगों को यह नजर आ जाएगा 33 से 35 के बीच में फीमेल्स का, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का। एससी की अगर मैं बात करता हूं, एससी कैटेगरी का, यहां पर यह कट ऑफ आप लोगों को कहीं ना कहीं राउंड ऑफ 57 टू 58 नजर आ रहा होगा, 57 टू 58 और इधर अगर मैं बात करता हूं, ये आप लोगों को कहीं ना कहीं आ, आ, जो है गर्ल्स कैटेगरी का आप लोगों को कहीं ना कहीं ये 43 टू 45 नजर आएगा। ठीक है, इसमें बहुत ज्यादा चेंजेस मुझे नहीं लगता अब आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ठीक है, बाकी फाइनल कट ऑफ का आप वेट ही करना, उसी के वही वैलिड होगा। ये सिर्फ एक्सपेक्टेड है, ऑन सर्वे है, on the behalf of survey. ठीक है, मैं फिर से कह रहा हूं, ये कोई 100% रिजल्ट नहीं देता, क्योंकि फिजिकल इससे दुगनों ने किए हैं, मेरे पास उसके आधे मार्क्स है, उसके आधार पर ये है। आप लोग इससे कितना इत्तेफाक रखें मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, वहीं पर एसटी पे अगर मैं बात करूं, जो मुझे एसटी का स्कोर मिला है, कहीं ना कहीं एसटी का जो मुझे नजर आ रहा है वो कहीं ना कहीं 59 टू आप लोगों को ये नजर आएगा, 62 तक जा सकता है, 59 से 62 तक। इसमें माइनस वन या प्लस वन देखने को आपको मिल सकता है मेल्स कैटेगरी का, 59 टू 62। वहीं पर अगर मैं फीमेल्स की बात करता हूं, फीमेल्स की दोस्तों, फीमेल्स की 39 के 39 रही है एसटी वालों की, और ये फिर से आप लोगों को कहीं ना कहीं एसटी वालों की जो नजर आएगी वो 42 से 44 के आसपास नजर आ सकती है, 42 से 44 या 45 इतना। ठीक है, एसटी वालों की फीमेल्स। वहीं पर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में मार्क्स देखकर मैं हैरान हूं, और ओबीसी के मार्क्स देखकर मैं इसलिए हैरान हूं कि ओबीसी में पता नहीं स्टूडेंट्स ने ओबीसी का कोटा होने के बाद बाद 80-80 तक स्कोर किया है, जो मेरे पास है कि एक भाई के 85 तक के है ओबीसी में, ऐसे पता नहीं कितने होंगे जो ओबीसी में इतना स्कोर कर रहे होंगे। इस कट ऑफ को देखने के बाद ओबीसी का कहीं ना कहीं मेरे सर्वे के हिसाब से मुझे नजर आ रहा है ये जनरल को भी एक नंबर क्रॉस कर सकता है, जनरल से एक नंबर ही पीछे बैठेगा। इससे ज्यादा जनरल और ओबीसी में फर्क मुझे कहीं नजर नहीं आ रहा, क्योंकि जनरल में ओबीसी में फॉर्म भी बहुत भरे गए थे। ठीक है, ओबीसी में फॉर्म भी काफी भरे गए थे, तो कहीं ना कहीं ये कट ऑफ या तो आप लोगों को 67 से अगर मैं कहूं 70 तक कहीं भी नजर आ सकती है, 67 से 70 तक ओबीसी का। भाई बहुत अच्छा स्कोर किया ओबीसी वालों ने। ठीक है, और अगर कहीं पर मैं बात करूं, अगर कहीं पर आप लोगों को करप्शन दिखेगा कि दिल्ली पुलिस में करप्शन हुआ है, वो तो बाद की बात है, मैं यहां पर बात उन चीज को छेड़ना नहीं चाहता, तो वो सबसे ज्यादा इसी डिपार्टमेंट में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये छात्र आपस में लड़ते कटते मरते नजर आएंगे कट ऑफ के फाइनल में जब ये आएगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये 67 टू 70 के राउंड ऑफ जनरल से बहुत ज्यादा कम नहीं रहने वाली है, और हो सकता है जनरल के आज तक हुआ नहीं है, लेकिन भाई मार्क्स देखने के बाद मुझे कहने में कोई हैरानी नहीं है कि कहीं ये जनरल को क्रॉस ना मार दे। ठीक है, ओबीसी वाले। दूसरा, वहीं पर अगर मैं फीमेल्स कैटेगरी की बात करता हूं तो आप लोगों को ये कहीं ना कहीं 47 टू 50 के राउंड ऑफ देखने को मिलेगा, 47 टू 50 गर्ल्स।
अब जनरल कैटेगरी का मैंने आप लोगों को बताया था अड़सठ से लेकर सत्तर तक कहीं भी जा सकता है, उसमें प्लस वन या माइनस वन हो सकता है। और यहां पर इनका जनरल कैटेगरी की फीमेल्स का 52। अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो एक्स सर्विसमैन है, वो सोच रहे हैं सर कितना सोच के चले। आप अपनी अपनी कैटेगरी में plus two plus two add कर लीजिए। जैसे कुछ लोगों की 25 थी तो उनकी 27, 28 राउंड ऑफ चले जाएगा, जिनका 39 था उनका आप लोगों को जो है 40 या 41 देखने को मिलेगा, इससे ज्यादा आप लोगों का कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। आपका दो दो नंबर ही इंक्रीज होगा एक्स सर्विसमैन का, अगर इंक्रीज हुआ तो, क्योंकि एक एक नंबर पे भी काफी लोग बाहर हो सकते हैं। तो दो दो तीन तीन नंबर से आप लोगों का मुझे कहीं ज्यादा नजर नहीं आ रहा, क्योंकि एक्स सर्विसमैन का मेरे पास सिर्फ आठ का ही आया है डाटा और उस आठ के आधार पर मैं क्या ही बताऊं, ठीक है। तो आठ के आधार पर मैंने ये बताया है एक्स सर्विसमैन का। बाकी जो 5745 छात्र मेरे पास थे उसके आधार पर मेरा फाइनल कट ऑफ सर्वे ये कहता है, ठीक है। आप इससे कितना इत्तेफाक रखते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और डिपेंड भी करता है भाई, आप लोगों के दोस्तों ने भी फिजिकल किया होगा, आप उनका स्कोर भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका स्कोर क्या है और उन्होंने कितना स्कोर किया इस एग्जाम में। दूसरा, आप अगर तैयारी करना चाहते हैं हर रोज रात को नौ बजे ये दिल मांगे मोर, सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का फॉर्म भर रखा है तो एक तारीख से बैच स्टार्ट होगा। एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एक तारीख से बैच स्टार्ट होगा। All India students community play store से download कर ले, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, कमेंट सेक्शन में लिंक डाल दिया है। और दिल्ली पुलिस रीजनिंग का बैच स्टार्ट हो चुका है, ज्वाइन कर लीजिए। और दिल्ली पुलिस मैथ्स का बैच दोबारा से स्टार्ट हो रहा है एक तारीख से, और भी बहुत सारे बैच एक तारीख से आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। बहुत सारे लोगों को दुख हो सकता है कट ऑफ देख के, बहुत सारे लोगों को खुशी भी होगी, लेकिन कट ऑफ कहीं ना कहीं आपको, मैं 95% बोल सकता हूं, यहीं कहीं वैलिड दिखता हुआ नजर आएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और जिन लोगों ने अभी तक अपने मार्क्स नहीं बताए थे, अब चलो वो कमेंट सेक्शन में ही बता दो आपका कैटेगरी क्या है, आप किस कैटेगरी से है, दूसरा मेल हो या फीमेल, और आपने कितना स्कोर किया है। थैंक यू, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you और बाय बाय। ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।